नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 31 अगस्त, दिन गुरुवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar STET 2023 का admit card जारी। निम्नलिखित दरों पर ही खरीदे उर्वरक। ऊर्जा विभाग के प्रधान सचिव ने बिजली उपभोक्ताओं से की अपील। प्रज्ञान रोवर ने चंद्रमा की सतह से खींची विक्रम लैंडर की तस्वीर। महेंद्र सिंह धोनी और विराट कोहली की कप्तानी पर ईशांत शर्मा का बयान। अब चले बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Central Railway में Apprentice के 2409 पदों पर निकली भर्ती। रेलवे भर्ती सेल मध्य रेलवे ने Apprentice पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। योग्य उम्मीदवार आर आर सी सी आर की आधिकारिक website R R C C R dot com के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। यह भर्ती अभियान संगठन में 2409 पदों को भरेगा। इसके लिए रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया की शुरुआत हो चुकी है। वहीं आवेदन करने की अंतिम तारीख 28 सितंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को मान्यता प्राप्त बोर्ड से कुल मिलाकर न्यूनतम 50% अंकों के साथ 10वीं कक्षा की परीक्षा या इसके समकक्ष उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। इसके साथ ही उसके पास अधिसूचित ट्रेड में राष्ट्रीय व्यापार प्रमाण पत्र भी होना चाहिए। उम्मीदवारों की आयु 29 अगस्त 2023 को 15 वर्ष से 24 वर्ष के बीच होनी चाहिए। आज है Rakshabandhan की सरकारी छुट्टी। भाई बहन के बीच प्रेम और सुरक्षा के त्योहार Rakshabandhan को लेकर बिहार सरकार के द्वारा सरकारी कार्यालयों में आज यानी कि 31 अगस्त को प्रतिबंधित छुट्टी की घोषणा की है। इस संबंध में सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा अधिसूचना जारी कर जानकारी दे दी गई है, जिसमें कहा गया है कि patna के राजकीय संस्कृत महाविद्यालय काजीपुरम से मिली सूचना पर प्रतिबंधित अवकाश की तिथि में चेंजेस हुआ है। विभाग ने कहा है कि बिहार सरकार के अवकाश कैलेंडर 2023 में अवकाश की सूची में Rakshabandhan के मौके पर 30 अगस्त 2023 दिन बुधवार को प्रतिबंधित छुट्टी दर्शाया गया था, जिसे बदलकर 31 अगस्त दिन गुरुवार की जाती है। विभाग के द्वारा इस अधिसूचना की कॉपी राजभवन सचिवालय, सभी विभाग विभागाध्यक्ष, डीएम, एसपी कार्यालय और आयोग कार्यालय को भेजी गई है। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे एम एम फारूकी के बारे में। लिलीपुट एक भारतीय अभिनेता और टीवी श्रृंखला विक्रम बेताल और बॉलीवुड फिल्मों के लेखक हैं। उनका असली नाम एम एम फारूकी है। उन्होंने जोनाथन स्विफ्ट के उपन्यास गुलिवर्स ट्रैवल्स में दो द्वीप राष्ट्र लिलीपुट और ब्लेफ्स्को से संकेत लेते हुए स्क्रीन नाम अपनाया, जहां गुलिवर छोटे लोगों द्वारा बसाए गए एक द्वीप पर उतरता है। उन्हें दूरदर्शन की लोकप्रिय विज्ञान कथा श्रृंखला इंद्रधनुष लिखने और बंटी और बबली सागर जैसे फिल्मों और देख भाई देख, नटखट और मिस्टर फंटूस जैसे 90 के दशक के लोकप्रिय सिटकॉम और अभिनय के लिए जाना जाता है। उन्होंने प्रसिद्ध वेब श्रृंखला मिर्जापुर सीजन 2 में दद्दा त्यागी की भूमिका निभाई। उन्होंने विजय अभिनीत फिल्म बीस्ट से तमिल फिल्म में डेब्यू किया।
प्रज्ञान रोवर ने चंद्रमा की सतह से खींची विक्रम लैंडर की तस्वीर। बीते दिन भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो के द्वारा ट्वीट कर चंद्रयान तीन मिशन के प्रज्ञान रोवर के द्वारा चांद की सतह से विक्रम लैंडर की खींची गई एक तस्वीर को शेयर किया गया है। बता दें कि इस तस्वीर को शेयर करते हुए इसरो के द्वारा लिखा गया है कि कृपया मुस्कुराएं। प्रज्ञान रोवर ने आज सुबह विक्रम लैंडर की एक तस्वीर क्लिक की। मिशन की छवि रोवर पर लगे नेविगेशन कैमरे द्वारा ली गई थी। चंद्रयान तीन मिशन के लिए नेव कैम्स इलेक्ट्रो ऑप्टिक्स सिस्टम प्रयोगशाला द्वारा विकसित किए गए हैं। इसके साथ ही इसरो के द्वारा एक दूसरा पोस्ट शेयर कर यह जानकारी दी गई है कि रोवर पर लगा लेजर प्रेरित ब्रेकडाउन स्पेक्ट्रोस्कोप उपकरण पहली बार इन सीटू माप के माध्यम से दक्षिणी ध्रुव के पास चंद्र सतह में सल्फर की उपस्थिति के स्पष्ट रूप से पुष्टि करता है। जैसा कि अपेक्षित था, A L C A F E C R T I M N S I और ओ का भी पता चला है। हाइड्रोजन की खोज जारी है। एल आई बी एस उपकरण को electro optics systems ISRO Bengaluru की प्रयोगशाला में विकसित किया गया है। सूबे के एक हजार सात सौ चौरानवे ग्रामीण हाटों में बढ़ेंगी सुविधाएं। चौथे कृषि रोड मैप के तहत कृषि विभाग के द्वारा अगले पाँच सालों में सूबे के एक हजार सात सौ चौरानवे ग्रामीण हाटों में सुविधाओं को बढ़ाने के लिए योजना तैयार किया जा रहा है। मालूम हो कि ऐसा करने पर ग्रामीण इलाकों के छोटे दुकानदारों, कारीगरों के साथ साथ किसानों को भी काफी लाभ पहुंचेगा। छोटे दुकानदारों के लिए रोजगार के नए अवसर पैदा होंगे। किसान अपना फसल बेच सके, इसके लिए उन्हें नया बाजार मिलेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें, कृषि रोड मैप के तहत विभाग के द्वारा ग्रामीण हाटों में प्लेटफॉर्म, कवर शेड, भंडारण, पेयजल, शौचालय आदि के निर्माण की योजना बनाई गई है। इन सुविधाओं के बढ़ने से दलालों की भूमिका कम होगी, छोटे किसानों को ज्यादा दाम मिलेंगे, जिससे कि उनकी आय में वृद्धि होगी। ऐसा करने से ग्रामीण हाटों को कृषि मंडियों से संबद्ध किया जाएगा, जिससे कि किसान अपने उत्पाद को बाहर के व्यापारियों को भी बेच पाएंगे। Bihar STET 2023 का admit card जारी। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि एसटीईटी 2023 परीक्षा की तिथि और admit card जारी कर दी गई है। ऐसे में अभ्यर्थी समिति की website H T T P S colon slash slash B S E B S T E T dot com पर जाकर अपना admit card डाउनलोड कर सकते हैं। वहीं इससे जुड़ी किसी भी तरह की परेशानी होने पर अभ्यर्थी हेल्पलाइन नंबर शून्य छः एक दो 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 तीन दो शून्य सात चार पर संपर्क कर सकते हैं या फिर ईमेल आईडी टी ई टी Bihar तेईस at the rate Gmail dot com पर भी अपनी परेशानी बता सकते हैं। बता दें कि यह परीक्षा चार से पंद्रह सितंबर तक दो पालियों में ऑनलाइन तरीके से आयोजित की जाएगी, जिसमें से पहले पाली की परीक्षा की शुरुआत दस बजे से होगी, जो कि साढ़े बारह बजे तक चलेगी। वहीं दूसरे पाली की परीक्षा की शुरुआत दोपहर तीन बजे से होगी, जो कि शाम साढ़े पाँच बजे तक चलेगी। परीक्षा केंद्र में परीक्षा शुरू होने के आधे घंटे पहले प्रवेश बंद हो जाएंगे। इन सबके बीच इस बात का ध्यान रखें कि दोनों पेपर में शामिल होने वाले अभ्यर्थी पेपर एक और पेपर दो का प्रवेश पत्र अलग-अलग डाउनलोड करेंगे।
अब अधिग्रहित जमीन की वास्तविक स्थिति के अनुसार मिलेगा मुआवजा। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के अपर मुख्य सचिव ब्रजेश मेहरोत्रा के द्वारा एनएचएआई रेलवे सहित अन्य विभागीय अधिकारियों के साथ हुई बैठक में यह बताया गया है कि सड़क, रेल सहित अन्य सरकारी योजनाओं के लिए अधिग्रहित जमीन की वास्तविक स्थिति के अनुसार मुआवजा का निर्धारण होगा। ऐसा नहीं होने से जमीन मालिक मुआवजा लेने से इनकार कर रहे हैं और साथ ही ऐसे मामले अदालतों में जाने से परियोजनाओं के निर्माण में विलंब हो रहा है। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार कई परियोजनाओं में एनएचएआई द्वारा पहले से अधिग्रहित भूमि की प्रकृति में बदलाव कर दिया गया है, जो कि जमीन की उच्च श्रेणी से निम्न श्रेणी की ओर से है। अपर मुख्य सचिव के द्वारा निर्देश देते हुए कहा गया है कि जमीन की प्रकृति का निर्धारण खतियान के मुताबिक सही तरीके से किया जाएगा। निम्नलिखित दरों पर ही खरीदे उर्वरक। अगर आप भी किसान हैं तो जाहिर सी बात है कि आप उर्वरक का इस्तेमाल जरूर करते होंगे। ऐसे में आपको यह ध्यान रखने की जरूरत है कि आप सही दरों पर ही उर्वरक खरीदे। बता दें कि बिहार सरकार के द्वारा जीरो टॉलरेंस नीति के तहत राज्य में किसानों को उचित मूल्य पर सुगमतापूर्वक उर्वरक की उपलब्धता सुनिश्चित कराया जा रहा है। मालूम हो कि पैंतालीस किलो यूरिया दो सौ छियासठ दशमलव पाँच शून्य रुपए में उपलब्ध करवाना सुनिश्चित करवाया जा रहा, तो वहीं 50 किलो डीएपी एक हजार तीन सौ पचास रुपए और 50 किलो एमओपी एक हजार सात सौ रुपए में उपलब्ध कराना सुनिश्चित कराया जा रहा है। ऐसे में उर्वरक संबंधित किसी भी समस्या या शिकायत के लिए हेल्पलाइन नंबर शून्य छह एक दो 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 तीन तीन पाँच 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 पर सुबह दस बजे से शाम छह बजे तक संपर्क किया जा सकता है। इसके अलावा आप अपनी समस्या email fertiliser dot Bihar at the rate Gmail dot com पर भी भेज सकते हैं। सबके अलावा इस बात का ध्यान जरूर रखें कि उर्वरक खरीदने के दौरान बिल रसीद जरूर लें। जमाबंदी से छेड़छाड़ होने पर एसएमएस से जानकारी पाने के लिए बस करिए। अगर आप भी चाहते हैं कि जमाबंदी में कोई भी परिवर्तन या छेड़छाड़ होने पर आपको उसकी जानकारी तुरंत एसएमएस के माध्यम से मिल जाए, तो इसके लिए आपको एक काम करना होगा, जिसके बाद आप इस सुविधा का लाभ उठा सकते हैं। दरअसल आपको जमीन की जमाबंदी को अपने आधार और मोबाइल नंबर से लिंक करवाना होगा। बता दें कि इसको लेकर राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के द्वारा तैयारी की जा रही है। इस कार्य को करने के लिए विभाग की ओर से एक अभियान चलाया जाएगा, जिसमें जमाबंदी को आधार और मोबाइल नंबर से लिंक करवाया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जमाबंदी राजस्व विभाग द्वारा तैयार किए गए एक दस्तावेज को कहा जाता है। इसे अधिकारों को रिकॉर्ड भी कहा जाता है। इसमें जमीन से जुड़ी सारी तरह की जानकारियां उपलब्ध होती हैं। सभी जीएसटी करदाता के लिए आवश्यक सूचना। अगर आप भी जीएसटी देते हैं तो यह खबर आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। बता दें कि बिहार सरकार के वाणिज्यिक कर विभाग के द्वारा राज्य के सभी जीएसटी करदाताओं के लिए एक आवश्यक सूचना जारी की गई है, जिसके तहत यदि आप भी उन जीएसटी करदाताओं में से आते हैं जिन्होंने जीएसटी दाखिल नहीं किया है और इस वजह से आपके विरुद्ध 28 फरवरी 2023 तक कोई कर निर्धारण आदेश पारित किया गया है, तो आपके पास इस कर निर्धारण पारित आदेश से पीछा छुड़ाने का सुनहरा अवसर है। दरअसल अगर आप 31 अगस्त 2023 यानी कि आज तक देय ब्याज एवं लेट फी के भुगतान के साथ वह रिटर्न दाखिल कर देते हैं तो आपका कर निर्धारण पारित आदेश से छुटकारा मिल जाएगा, क्योंकि ऐसा करने पर वह निर्धारण आदेश स्वतः निरस्त हो जाएगा। इससे जुड़ी विस्तृत जानकारी के लिए आप अपने संबंधित अंचल कार्यालय से संपर्क कर सकते हैं। स्कूलों में छुट्टियों की कटौती पर शिक्षक संघ का विरोध। बीते दिन बिहार सरकार के माध्यमिक शिक्षा निदेशक की ओर से पत्र जारी कर राज्य के सरकारी स्कूलों में छुट्टियों की संख्या 23 से घटाकर 11 कर दी गई है। इस पर बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के महासचिव व पूर्व सांसद शत्रुघ्न प्रसाद सिंह के द्वारा नाराजगी जताते हुए बिहार के मुख्य सचिव को फोन कर कहा गया है कि Rakshabandhan के लिए 31 अगस्त को अधिसूचित अवकाश को रद्द कर नियमों का उल्लंघन किया जा रहा है। यह एक गंभीर और संवेदनशील मामला है। उन्होंने कहा कि विद्यालय एवं महाविद्यालय के शिक्षकों तथा बच्चों को बहुत पहले से ही वेकेशनल और नॉन वेकेशनल अवकाश मिलते रहे हैं। इसमें कटौती करना अनुचित है। पुराने नियमों के उल्लंघन से कई लोगों के मन पर भारी आघात पहुंचेगा। ऐसा आदेश जिससे राज्य के करोड़ों लोगों की आस्था और विश्वास पर चोट पहुंचे, उसे तुरंत रद्द करने का आदेश जारी करे, अन्यथा राज्य में इसका व्यापक प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे मोड़वारा के बारे में। मोड़वारा दरभंगा से 36 किलोमीटर दूर स्थित एक छोटा सा गांव है और रोसेरा से 27 किलोमीटर दूर स्थित है। किसी भी पर्यटक को चिलवाड़ा चौड़ झील और उसके पानी में खिलने वाले उत्कृष्ट कमल के फूलों से प्यार हो जाएगा। यहाँ के कमल बेहतरीन में से एक हैं। यह झील मछलियों के बेहतरीन विविधता का दावा करती है। इस गांव में चार बड़े तालाब हैं। मोरवाड़ा के अन्य स्थान जो ध्यान खींचते हैं वे हैं शिव मंदिर, सत्संग भवन, हनुमान मंदिर और मोरवाड़ा चौक। यहाँ के कायस्थ समुदाय ने चित्रगुप्त पूजा को बड़े पैमाने पर मनाया, जिसमें बड़ी संख्या में पर्यटक शामिल हुए और एक कार्यक्रम का भी आयोजन किया गया, जिसका सभी ने आनंद उठाया। ऊर्जा विभाग के प्रधान सचिव ने बिजली उपभोक्ताओं से की अपील। इन दिनों साइबर अपराधी के द्वारा उपभोक्ताओं को बिजली काटने की धमकी देकर एसएमएस के माध्यम से उनसे पैसे की ठगी की जा रही है। इसी को देखते हुए ऊर्जा विभाग के प्रधान सचिव सह बीएसपीएचसीएल के अध्यक्ष सह प्रबंध निदेशक संजीव हंस के द्वारा लोगों से अपील करते हुए इस तरह के फ्रॉड से खुद को बचाने की अपील की गई है। उन्होंने कहा है कि थोड़ी भी आशंका होने पर उपभोक्ता तुरंत अपने निकट के बिजली कार्यालय से संपर्क करें। मालूम हो कि संजीव हंस के निर्देश पर बीएसपीएचसीएल के सीनियर प्रोटोकॉल अधिकारी ख्वाजा जमाल के द्वारा साइबर ठगों के सक्रिय होने की सूचना एडीजी नैयर हसनैन खान को देते हुए वैसे नंबरों को ब्लॉक करने की मांग की गई है, जिससे उपभोक्ताओं को मैसेज भेजे जा रहे हैं। मालूम हो कि उनके द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार डिस्कॉम कंपनियां बिजली काटने की सूचना एक सप्ताह पहले से मैसेज भेजकर देनी शुरू कर दी जाती है। इसके अलावा डिस्कॉम कंपनियां लगातार तीन दिन बैलेंस शून्य होने के बाद तीसरे दिन सुबह 10 से 1 बजे तक ही बिजली काटती है, रात में बिजली नहीं काटी जाती।
नौवीं से बारहवीं तक के स्कूलों में एजेंसी के जरिए आएंगे शिक्षक। राज्य के माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों में छात्रों की संख्या में तो बढ़ोतरी हो रही है, लेकिन छात्रों की तुलना में विद्यालयों में शिक्षकों की कमी हो गई है, जिस कारण कक्षाएं संचालित होने में भी परेशानी हो रही है। इसी को देखते हुए यह निर्णय लिया गया है कि अब राज्य के सभी जिलों के स्कूलों में जहां शिक्षकों की कमी है, वहां एजेंसी के माध्यम से शिक्षक उपलब्ध करवाए जाएंगे। बता दें कि इसके लिए अलग अलग एजेंसी का चयन किया गया है। मालूम हो कि इसमें नौवीं से लेकर बारहवीं तक के स्कूलों को शामिल किया गया है, जहां एजेंसी से टेक्निकल फैकल्टी जाकर कक्षाएं लेंगे, जिसके लिए उन्हें ग्रामीण क्षेत्रों में प्रत्येक कक्षा के लिए दो सौ पचास रुपए तो वहीं शहरी क्षेत्रों में दो सौ नब्बे रुपए मिलेंगे। एक शिक्षक को एक दिन में अधिकतम चार कक्षा लेने की अनुमति दी जाएगी। मेरी जानकारी के अनुसार इसके माध्यम से विद्यालयों में एक सितंबर से कक्षाएं शुरू हो जाएंगी। सामुदायिक भवन सह वर्क शेड का किया जाएगा निर्माण। बिहार सरकार के अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग के द्वारा सामुदायिक भवन सह वर्कशेड का निर्माण कराया जाएगा, जिसका मुख्य उद्देश्य अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के सामाजिक कार्यक्रमों का आयोजन के साथ साथ बौद्धिक एवं सांस्कृतिक विकास करना है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह सामुदायिक भवन सह वर्कशेड का निर्माण कम से कम पाँच सौ की संख्या सौ परिवार वाले प्रत्येक अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति बहुल टोलों में सरकारी भूमि पर किया जाएगा। इसके लिए आवश्यक भूखंड 50 फीट गुना 60 फीट बराबर 3000 वर्ग फीट होना चाहिए। मालूम हो कि पाइल फाउंडेशन के लिए प्राकलित राशि उनतीस लाख छियासठ हजार रुपए और ओपन फाउंडेशन के लिए प्राकलित राशि अट्ठाईस लाख चौरानवे हजार दो सौ रुपए निर्धारित की गई है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए W W W dot B M V M dot Bihar dot G O V dot in या टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य तीन चार पाँच छः तीन चार पाँच पर संपर्क किया जा सकता है। एलपीजी गैस लदे ट्रक से शराब की तस्करी। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी लागू हुए कई साल बीत चुके हैं, लेकिन आज के समय में भी हमें इससे जुड़ी खबर सुनने को मिलती रहती है। हालांकि इन पर नकेल कसा जा सके इसके लिए बिहार सरकार के उत्पाद विभाग के द्वारा हर तरह की कोशिश की जा रही, हर तरह के तरीकों को अपनाया जा रहा, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में ज्यादा कोई अंतर देखने को नहीं मिल रहा, बल्कि उल्टा स्थिति ऐसी बन गई है कि शराब तस्कर तस्करी के लिए नए नए तरीकों का निजात कर रहे हैं। बता दें कि ताजा मामला बिहार के बघा का है, जहां धनहा थाना पुलिस के द्वारा बघा एसपी किरण कुमार जाधव को मिली गुप्त सूचना के आधार पर वाहन जांच करने के दौरान गैस सिलेंडर लोडेड ट्रक पर छापेमारी करते हुए दो सौ बाईस लीटर विदेशी शराब बरामद किया गया है। इसके साथ ही पुलिस के द्वारा एक शराब तस्कर को भी गिरफ्तार किया गया है, जिसकी पहचान पूर्वी चंपारण जिला के पकड़ीदयाल थाना क्षेत्र अंतर्गत ग्राम रामवन मलाही टोली निवासी हरेंद्र सहनी के रूप में की गई है, जिस पर प्राथमिकी दर्ज करते हुए न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। इस बात की जानकारी धनहा थानाध्यक्ष अजय कुमार के द्वारा दी गई है।
प्रदेश में इस दिन से होगी बारिश। बिहार समेत पूरे देश में मानसून अब कमजोर होता जा रहा है। पिछले हफ्ते हुई बारिश के बाद से तापमान में थोड़ी गिरावट जरूर देखने को मिली थी, लेकिन तापमान में एक बार फिर से बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। उमस और गर्मी से काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा। मौसम विभाग की तरफ से ताजा अपडेट के अनुसार प्रदेश के कई जिलों में बारिश की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार ज्यादातर जिलों में दो या तीन दिनों तक मौसम साफ रहने की संभावना जताई गई है। साथ ही यह भी बताया गया है कि कई जिलों में आसमान में बादल छाए रहेंगे। इस दौरान लोगों को उमस और गर्मी का सामना करना पड़ेगा। विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार इकतीस और एक सितंबर को प्रदेश में बारिश की संभावना जताई गई है। हालांकि यह भी कहा गया है कि दो और तीन सितंबर को उत्तर के जिलों में और दक्षिण पश्चिम, दक्षिण मध्य, उत्तर पश्चिम और उत्तर मध्य के जिलों में बारिश की संभावना जताई गई है। हालांकि इस दौरान वज्रपात और मेघगर्जन की संभावना भी जताई जा सकती है। गलत चालान कट गया तो कैंसिल करवाने के लिए करें ये काम। परिवहन आयुक्त डॉक्टर आसिमा जैन के द्वारा एक एसओपी जारी कर यह जानकारी दी गई है कि अब हैंड हेल्ड डिवाइस से वाहन चालकों से जुर्माना वसूलते हुए गलत चालान कट जाता है तो अब उसमें सुधार या निरस्त किया जा सकेगा। अगर एक हजार की जगह दस हजार का चालान कट जाता है तो ऐसी स्थिति में इसके लिए पुलिस वालों को एसपी को आवेदन भेजकर इसकी जानकारी देनी होगी, जिसके बाद एसपी के पास से यह आवेदन आगे बढ़ते हुए डीटीओ के पास भेजा जाएगा, जिसके बाद उस चालान को पोर्टल पर डाला जाएगा और फिर उसमें सुधार किया जा सकेगा। वहीं अगर दूसरी ओर हेलमेट के साथ प्रदूषण का भी चालान कट जाता है लेकिन प्रदूषण आपके पास रहता है तो इस स्थिति में इस बात की जानकारी आवेदन के माध्यम से पुलिस वाले के द्वारा एसपी को दी जाएगी, जिसके बाद वहां से यह आवेदन परिवहन आयुक्त के पास भेजा जाएगा और फिर उसे पोर्टल में डालने के बाद गलत रसीद को रद्द करने का काम किया जाएगा। मालूम हो कि इससे वाहन चालकों को काफी सहूलियत होगी। इस तरह की स्थिति में वाहन चालकों को उसी पुलिस या यातायात पुलिस के पास जाना होगा जिन्होंने उनका गलत चालान काटा होगा। वहां जाकर उन्हें यह जानकारी देनी होगी, जिसके बाद पुलिस के द्वारा अपना काम शुरू किया जाएगा। खान सर की कलाई पर बंधी चार हजार राखी। पटना के जाने माने टीचर खान सर की राखी का त्योहार हमेशा ही कुछ खास होता है। ऐसे में इस बार का भी उनका राखी का त्योहार बहुत ही खास रहा। दरअसल बीते दिन सुबह से ही कंकड़बाग स्थित उनके कोचिंग में लड़कियों की भीड़ उन्हें राखी बांधने के लिए पहुंचने लगी। बता दें कि उनकी कलाई पर राखी बांधने वाली लड़कियों की संख्या एक, दो या दस, पंद्रह नहीं बल्कि चार हजार थी। इस दौरान खान सर के द्वारा न्यूज फॉर नेशन के साथ हुए साक्षात्कार में बताया गया कि उन्हें इस दिन का काफी इंतजार रहता है। उनकी अपनी कोई बहन नहीं है, इसलिए इस दिन को वो खास तौर पर मनाते हैं। उन्होंने कहा कि मुझे उम्मीद थी कितने लोग यहाँ मुझे राखी बांधने जरूर पहुंचेंगे, इसलिए सभी के लिए खाने की भी पूरी व्यवस्था की गई है। उन्होंने बताया कि उन्होंने सभी लड़कियों के लिए एक सौ बीस तरह के पकवान बनवाए हैं।
आज है इंडिया गठबंधन की तीसरी बैठक, जाने कब क्या होगा। इंडिया गठबंधन के द्वारा जारी किए गए शेड्यूल के अनुसार आज यानी कि 31 अगस्त को और कल 1 सितंबर को विपक्षी पार्टियों की तीसरी बैठक होने वाली है। बता दें कि यह बैठक मुंबई के ग्रैंड हयात होटल में होगी। बता दें कि आज 31 अगस्त को शाम 6 बजे प्रतिनिधियों का स्वागत किया जाएगा। उसके बाद शाम साढ़े छह बजे अनौपचारिक बैठक की जाएगी और फिर रात 8 बजे शिवसेना यूबीटी के अध्यक्ष उद्धव ठाकरे की मेजबानी में डिनर का आयोजन किया जाएगा। उसके बाद कल यानी कि 1 सितंबर को सुबह 10:15 बजे ग्रुप फोटो सेशन होगा, जिसके बाद सुबह साढ़े दस बजे से दोपहर 2 बजे तक लोगों का अनावरण और इंडिया गठबंधन की बैठक होगी। दोपहर 2 बजे एमपीसीसी और एमआरसीसी की तरफ से लंच आयोजित किया जाएगा और फिर दोपहर साढ़े तीन बजे इंडिया गठबंधन की ओर से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित की जाएगी। मालूम हो कि आज से शुरू होने वाले इस बैठक में 5 राज्यों के मुख्यमंत्री और 26 पार्टियों के लगभग 80 नेताओं की पहुंचने की उम्मीद है। सीएम नीतीश की विपक्षी एकता को लेकर चल रही कवायद पर प्रशांत किशोर का हमला। जन सुराज के संस्थापक प्रशांत किशोर ने नीतीश कुमार की विपक्षी एकता को लेकर चल रही कवायद पर हमला करते हुए कहा कि आज बिहार देश का सबसे गरीब राज्य है और नीतीश कुमार का अहंकार है सबसे बड़ा। देश में है बिहार सबसे फिसड्डी और बात ऐसे करते हैं जैसे सब कुछ उन्होंने ही कर दिया हो। आज आरजेडी का एमपी है जीरो है, लेकिन प्रधानमंत्री से नीचे बात ही नहीं करते हैं। आज भारत का प्रधानमंत्री कौन होगा वो ये तय कर रहे हैं। देश में बिहार सबसे गरीब और फिसड्डी है और नीतीश कुमार बात ऐसे करेंगे जैसे उन्होंने बिहार को अमेरिका बना दिया है। नीतीश कुमार पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, मगर आज उनकी हालत अंधों में काना राजा की है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार बिहार में एकमात्र पढ़े लिखे व्यक्ति हैं। इस बात का भ्रम उनको हो गया है कि मैं ही सब जानता हूं, मुझे ही सब मालूम है। नीतीश कुमार आज अपने इर्द गिर्द सब बेवकूफ लोगों को बैठाए हुए हैं। आज नीतीश कुमार गंजी के ऊपर शर्ट पहन रहे हैं तो सबको लग रहा है कि वो विद्वान आदमी है। नीतीश कुमार पढ़े लिखे व्यक्ति हो सकते हैं, मगर वो बिहार के एकमात्र पढ़े लिखे व्यक्ति नहीं हैं। आज नीतीश कुमार से ज्यादा पढ़ा लिखा और समझदार लोग हजारों की संख्या में बिहार में हैं। महेंद्र सिंह धोनी और विराट कोहली की कप्तानी पर ईशांत शर्मा का बयान। भारतीय टीम के तेज गेंदबाज ईशांत शर्मा के द्वारा जियो सिनेमा पर बातचीत करते हुए उन्होंने भारतीय टीम के पूर्व कप्तान और कैप्टन कूल के नाम से जाने जाने वाले महेंद्र सिंह धोनी और दिग्गज बल्लेबाज विराट कोहली की कप्तानी पर अपना बयान दिया है। उन्होंने दोनों की तुलना करते हुए कहा है कि जब विराट को भारतीय टीम की कप्तानी मिली तो उस समय टीम इंडिया की तेज गेंदबाजी पूरी तरह से सुदृढ़ थी। उन्होंने आगे बताया कि जब धोनी टीम के कप्तान थे तो इंडिया की गेंदबाजी बदलाव के दौर में थी। मोहम्मद शमी, उमेश यादव और भुवनेश्वर कुमार जैसे नए गेंदबाज थे। एम एस धोनी ने इन सभी को अच्छी तरह से बनाया और टीम को बनाने के मामले में उनका कोई मुकाबला नहीं कर सकता। पूर्व विकेटकीपर बल्लेबाज ने गेंदबाजों को तैयार किया और कोहली को एक मजबूत गेंदबाजी लाइनअप मिली। विराट एक आक्रामक कप्तान हैं और हमेशा अपने गेंदबाजों से विकेट चाहते हैं। उनका कहना था कि अगर शुरुआत के पांच ओवरों में 25 रन जाते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इतने देते हुए दो विकेट निकालने होंगे। उन्होंने कहा कि कोहली उनसे कहते थे कि बस आप विकेट लेने के बारे में सोचें।
भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने 1956 में राज्य पुनर्गठन विधेयक को मंजूरी दी। भारत में two stage rounding rocket Rohini MSV एक का सफल प्रक्षेपण उन्नीस सौ अड़सठ में किया गया। भारत के उपग्रह इनसेट एक बी को उन्नीस सौ तिरासी में अमेरिका के अंतरिक्ष शटल चैलेंजर से प्रसारित किया गया। सरकार ने 2008 में अमरनाथ भूमि विवाद सुलझाया। जनता दल की राष्ट्रीय परिषद के नई दिल्ली में 2009 को आयोजित सम्मेलन में शरद यादव को पुनः सर्वसम्मति से पार्टी का अध्यक्ष चुन लिया गया। भारत के सामाजिक कार्यकर्ता दीप जोशी सहित एशिया की छह हस्तियों को 2009 में वर्ष 2009 के रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से 31 अगस्त को मनीला में सम्मानित किया गया। भारत सरकार ने 2010 में पाकिस्तानी बाढ़ पीड़ितों के लिए सहायता राशि 50 लाख से बढ़ाकर 2.5 करोड़ डॉलर किया। भारतीय संसद ने 2010 में परमाणु संयंत्र में किसी दुर्घटना की स्थिति में शीघ्र मुआवजा सुनिश्चित करने वाला परमाणु जन दायित्व विधेयक पारित किया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष सैयद हसन इमाम का जन्म 31 अगस्त 1871 को हुआ था। प्रसिद्ध कवयित्री, उपन्यासकार और निबंधकार अमृता प्रीतम का जन्म 31 अगस्त 1919 को हुआ था। मराठी भाषा के प्रसिद्ध साहित्यकार शिवाजी सावंत का जन्म अगस्त 1940 को हुआ था। प्रसिद्ध राजनीतिज्ञ पल्लम राजू का जन्म उन्नीस सौ बासठ को हुआ था। बंगाली फिल्मों के प्रसिद्ध निर्देशक, लेखक और अभिनेता ऋतुपर्णो घोष का जन्म उन्नीस को हुआ था। विजय शंकर मल का निधन 2003 में हुआ था और इन्होंने भारतेंदु काल के गद्य को हंसमुख गद्य की संज्ञा दी थी। पद्मश्री से सम्मानित प्रख्यात उर्दू कवि कश्मीरी लाल जाकिर का निधन 31 अगस्त 2016 को हुआ था। वायरल में आज हम बात करेंगे आरबीआई के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे आरबीआई के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि कथित तौर पर आरबीआई द्वारा भेजे गए एक ईमेल में बारह हजार पाँच सौ रुपए के भुगतान पर चार करोड़ बासठ लाख रुपए की पेशकश का दावा किया गया है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह ईमेल फर्जी है। आरबीआई व्यक्तिगत जानकारी मांगने वाली ईमेल नहीं भेजता। व्हाट्सएप में अब आप शेयर कर पाएंगे एचडी वीडियो। व्हाट्सएप में कुछ समय पहले कंपनी ने एचडी फोटो शेयर करने का फीचर लोगों को दिया है। ये अपडेट फेज मैनेज में लोगों को मिल रहा है। इस फीचर के बारे में जानकारी मेटा के सीईओ मार्क जुकरबर्ग ने इंस्टाग्राम ब्रॉडकास्ट चैनल में दी थी। इसके साथ उन्होंने ये भी कहा था कि जल्द ही लोगों को एचडी वीडियो शेयर करने का ऑप्शन भी दिया जाएगा। अब लगता है कि ये फीचर भी लाइव होने लगा है। नाइन टू फाइव मैक की रिपोर्ट के अनुसार कुछ लोगों को एचडी वीडियो शेयर करने का ऑप्शन मिलने लगा है। अपडेट के बाद ऐप में वीडियो शेयर करते हुए आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, जिसमें एक स्टैंडर्ड और दूसरा एचडी क्वालिटी होगा।
आप अपने हिसाब से कोई भी ऑप्शन चुन सकते हैं। अगर आप एच डी ऑप्शन चुनते हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि आपका इंटरनेट सामान्य की तुलना में ज़्यादा लगेगा, इसलिए ज़रूरत के हिसाब से ऑप्शन के बीच स्विच करें। स्टैंडर्ड वर्जन चुनने पर व्हाट्सएप वीडियो को 480p रिजोल्यूशन में प्रोसेस कर भेजता है। यह ऑप्शन चुनना तब फायदेमंद है जब आपका इंटरनेट कनेक्शन लो है। एच डी ऑप्शन में कंपनी वीडियो को 720p resolution में भेजती है, जो अभी भी 1080p या 4K से काफ़ी कम है, लेकिन इसकी गुणवत्ता स्टैंडर्ड के मुकाबले काफ़ी बढ़ जाती है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किसने विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय बने हैं? Option A Shaili Singh, option B Jonathan Edwards, option C Neeraj Chopra, option D Sandeep Chaudhary. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी नीरज चोपड़ा। अगला सवाल, हाल ही में किसने मिस अर्थ इंडिया 2023 का खिताब जीता है? Option A Pooja Chitgopekar, option B Priyan Sen, option C Nandini Gupta, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी प्रियन सेन। अगला सवाल, हाल ही में इसरो किस मिशन के दौरान व्योम मित्र नामक महिला रोबोट को अंतरिक्ष में भेजने की तैयारी कर रहा है? Option A Gaganyaan mission, option B Chandrayaan mission, option C सौर मिशन, ऑप्शन डी मंगलयान मिशन। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए गगनयान मिशन। अगला सवाल, बाहरी स्थान गैबी किसकी रचना है? Option A Mulla Takiya, option B Mirza Nathan, option C Mulla Behbahani, option D Mirza Ghulam Hussain. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी मिर्जा नाथन। अगला सवाल, निम्न में से क्या प्राचीन पाटलिपुत्र के संबंध में जानकारी के स्रोत हैं? ऑप्शन ए भग्नावशेष, ऑप्शन बी यात्रा वृत्तांत, ऑप्शन सी धार्मिक ग्रंथ, ऑप्शन डी इनमें से सभी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी इनमें से सभी।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है संतोष कुमार चौरसिया, उमेश ऋषिदेव, ए एस दिनेश, बाबूलाल मरांडी, धनंजय कुमार, मोहम्मद फहीम, अनवर करीम खान, उदय कुमार पासवान, मुन्ना कुमार, राजकिशोर महतो, अतीक खान, एच के शर्मा, रुपेश कुमार, प्रहलाद कुमार, प्रयाग सिंह, नौसद अंसारी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, राज्य के सरकारी स्कूलों में छुट्टियों की कटौती पर आपकी क्या राय है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।